Student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. It is the English class 10th. इस वीडियो में हम लोग supplementary reader footprints without feet का पहला चैप्टर इसके समरी को समझेंगे हिंदी में और अंग्रेजी में। तो Supplementary रीडर का it is the first chapter A Triumph of Surgery, मतलब एक चिकित्सा का विजय, शल्य चिकित्सा का एक विजय। सर्जरी माने होता है शल्य चिकित्सा, ट्रायम्फ माने विजय। जेम्स हैरियट इसके आथर हैं। इस वीडियो में हम लोग इसके समरी को हिंदी और अंग्रेजी में अच्छे से समझेंगे। एक बार यदि समरी आप चैप्टर के समझ जाते हैं तो कोई भी क्वेश्चन आंसर आपको लॉन्ग क्वेश्चन दे या अथवा शॉर्ट दे, अच्छे से कर ले जाएंगे। तो स्टूडेंट यूपी बोर्ड class 10th का जो इंग्लिश है इसका हम प्रोज पोएट्री और Supplementary कवर करवा रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में english class 10th NCERT West का प्लेलिस्ट हमने बनाया है, उस पर जाकर के चेक करेंगे तो आपको संपूर्ण चैप्टरों के क्वेश्चन आंसर आसानी से मिल जाएंगे। साथ ही आपको english grammar का प्रैक्टिस पार्ट करवाया जा रहा है यूपी बोर्ड 2022 के लिए, उसका भी चेकिंग करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए इसके समरी को हम लोग अच्छे से समझते हैं। तो A Triumph of Surgery यह जो चैप्टर है, इस चैप्टर में एक पालतू कुत्ते का जिक्र किया जा रहा है, डॉग का, आ, जिसका जो मालकिन है मिसेस पम्फ्री, वो बहुत ही रिच हैं और वह कुत्ते को बहुत ज़्यादा लव्ड करती हैं और बहुत ज़्यादा उसको खिलाती पिलाती, इतना ज़्यादा खिला पिला देती हैं कि कुत्ता एक बार बीमार पड़ जाता है। फिर बीमार कुत्ते को चिकित्सक के यहाँ ले जाया जाता है। चिकित्सक जैसे तैसे करके उस कुत्ते को ठीक करता है। आइए जानते हैं मिसेस पम्फ्री जो कि कुत्ते से काफ़ी प्रेम करती थी, काफ़ी चाहती थी, वह फिर दुखित हो गई जब उनका कुत्ता बीमार पड़ गया। फिर कैसे रिकवर हुआ, देखें। This chapter is belong to a pet dog which name was Tricki. तो यह जो चैप्टर है, इस चैप्टर में A Triumph of Surgery में एक कुत्ते के बारे में बताया गया। पूरा चैप्टर कुत्ते पर बिलोंग माने आधारित है, संबंधित है पालतू कुत्ते के, जिसका नाम था ट्रिकी। उस कुत्ते का क्या नाम था? Tricky. A rich mistress Mrs Pumphrey, Mrs Pumphrey cared the dog. तो वह जो ट्रिकी नाम का कुत्ता था उसका देखभाल कौन किया करता था? एक धनी जो मालकिन थी, मिस्ट्रेस थी, जिनका नाम पम्फ्रे था, पम्फ्रे वही केयर किया करती थी, देखभाल किया करती थी उस कुत्ते का। She loved Tricki so much. तो उस कुत्ते ट्रिकी को इतना ज़्यादा वह प्रेम करती थी that she always overfed him, कि वह बहुत ज़्यादा ओवरफेड माने ज़्यादा खिला पिला देती थी उस कुत्ते को, ट्रिकी को। तो मिसेस पेम्फ्री को आगे देखें क्या, अ, बताया गया। She was advised that to stop giving him diet. उनको यह सलाह दिया गया कि भाई इतना आप कुत्ते को मत खिलाइए, इतना डाइट भोजन देना उसको बंद करिए, स्टॉप करिए उस कुत्ते को। But Mrs Pumphrey was not able to refuse the dog. लेकिन जो श्रीमती पम्फ्रे थी वह ऐसा कर नहीं पाई, चूँकि कुत्ते को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। वह सोचती थी कि कुत्ता दुबला पतला हो जाएगा और खिलाओ, वह इनकार नहीं कर सकती थी उसको खिलाने से। The result was that Tricki fell ill. और रिजल्ट क्या हुआ, परिणाम यह हुआ कि बहुत ज़्यादा जब खिला पिला दी तो वह कुत्ता जो ट्रिकी था बीमार पड़ गया। His fat was increased in his body, his fat was increased in his body. और इतना खिला पिला दी कि धीरे धीरे उसमें जो चर्बी थी, जो फैट था, बसा था, उसके शरीर में बढ़ता चला गया। Tricki had stopped eat anything. जब बीमार हो गया तो ट्रिकी अब धीरे धीरे खाना, कोई कुछ भी खाना बंद कर दिया, अब नहीं खाता, खाना पीना ही बंद कर दिया। Tricki refused even his favourite dishes. और जब उसको उसके सामने उसकी प्रिय भोजन दिया जाता था, व्यंजन दिया जाता था, डिशेस, तो उसे भी वह इनकार कर दिया, वह भी नहीं खाता पीता था जो ट्रिकी था, इतना बीमार पड़ गया। And besides it he had bouts of vomiting, he had bouts of vomiting, bouts of vomiting माने उल्टियाँ करना शुरू कर दिया। इसके अतिरिक्त beside it he had bouts of vomiting, अर्थात उसे उल्टियाँ होने लगी। Mrs Pumphrey was very sad, और श्रीमती पम्फ्रे बहुत ही दुखी हो गई अपने इस कुत्ते के कंडीशन को देख करके। The narrator Mrs Herriot took Tricki to animal hospital for treatment. अब जो इस पाठ के जो कथाकार हैं, नरेटर हैं, लेखक हैं, जिनका नाम मिसेस हैरियट था, उन्होंने इस डॉग को, इस ट्रिकी कुत्ते को अस्पताल ले गए, एनिमल हॉस्पिटल, पशु चिकित्सालय ले गए उपचार कराने के लिए। ट्रीटमेंट मीन्स होता है उपचार के लिए। फिर वहाँ पर क्या केयर हुआ, देखभाल हुआ। First two days it was no any food given. तो पहले दो दिन तक उस कुत्ते को खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया गया। हिम, और खाता भी नहीं था, बीमार था। Him except, except, except plenty of water, plenty of water माने पानी ज़्यादा से ज़्यादा, प्लेंटी माने अधिकता, ऑफ वाटर माने पानी। तो उसको पहले दो दिन, प्रथम दो दिन खाने, कुछ खाने के सिवा उसको पानी पिलाया गया बहुत ज़्यादा से ज़्यादा। On the third day when he heard the barking of the others dog, और तीसरे दिन जब अन्य कुत्तों के भौंकने की, बार्किंग की आवाज़ उसको सुनाई दिया, हर्ड हुआ, आ, तो फिर वह क्या हुआ, the other dogs Then Tricki also started to bark in a low tone. जब दूसरे कुत्तों की आवाज़ों को सुना तो वह भी अपने धीमे धीमे आवाज़ों में बोलना शुरू कर दिया। लो टोन माने धीमी स्वर में भौंकना प्रारंभ कर दिया, स्टार्ट कर दिया। जो ट्रिकी था माने सुधर रहा था अब। Now Tricki started to jump and play slowly. धीरे धीरे अब उछल कूद करता, उछल कूद करना प्रारंभ कर दिया और खेलना भी प्रारंभ कर दिया। प्ले स्लोली, धीमे धीमे खेलना भी लगा। तीसरे दिन the surgeon cured him without any surgery. जो शल्य चिकित्सक थे उन्होंने बिना किसी चीर फाड़ किए हुए एंड मेडिसिन, बिना किसी दवा के दिए हुए उस डॉग को सही कर दिए, क्योर्ड कर दिए, निदान कर दिए। By giving him only proper food, proper food and regular exercise. मात्र उचित खान पान, सही खान पान और नियमित अभ्यास से उस कुत्ते को ठीक कर दिया गया ट्रिकी को। जब एनिमल हॉस्पिटल उसको देखभाल के लिए ले जाया गया था, अब ठीक हो गया। Now Tricki was fit, अब सही था। Mrs Pumphrey thanked Mrs Herriot, और जो पम्फ्री थी, मालकिन थी उस कुत्ते की, उन्होंने धन्यवाद दिया श्रीमान हैरियट को फॉर this act, इस कार्य के लिए जिन्होंने इस कुत्ते को सही किया। एंड सेड, और क्या बोली, this is a triumph of surgery, यह शल्य चिकित्सा का एक विजय है। So thank you student.